मोदी सरकार में मंतुराले का बंटवारा हो गया और 71 मंतरियों ने अपने दफ्तर जाकर जिम्मेदारी संभाल ली है यहाँ पर मोदी के मंतरी 100 दिन के target पर लगे हुए है और विपक्ष किसी और target पर है क्योंकि मंतुराले का बंटवारा विपक्ष को पसंद नहीं आया उन्हें बीजेपी के घटक दलों की अच्छानक चिंता सताने लगी और फिर जुन-जुना वाला राग शुरू हो गया आखिर विपक्ष को एंडी सातियों को मिले मंतुराले में ऐसा क्या दिखा मोधी थ्री पॉइंटों का अधिकारिक तोर पर कांकाज शुरू हो चुका है कल देश शाम मंतुरालियों का बंटवारा हुआ और आज 71 मंतुरियों ने अपने अपने दफ्तर जाकर जिवेदारी ले लिए यहां सरकार अपने काम पर लगी और वहां विपक्ष अपने काम पर मंतुराले का बटवारा विपक्ष को पसंद मनी आया उन्हें बीजेपी के घटक दलों की अचानक चिंता सताने लगी और इसलिए हमलों और तंज का दोर तेज हो गया जो बिहार के वज़से आप पर्धान मंत्री बने और मंत्राले जब भार के लोगों को दिया गया तो कहीं-णहीं से जुन-जुनना जै थमायागा। दरसल नतीजे आने के बाद से ही मन चाहे विभाग के लिए जेडियू और टीडिपी बीजेपी पर दबाव बना रही थी। उसे भी कमतन नहीं आका जा सकता। अपना दल S को दो विभागों में राज्य मंत्री का जिम्मा मिला। ऐसे में NDA गड़बंदन के तमाम सहयोगियों को जो भी जिम्मेदारी दी गए है। मुझे लगता है उसको पूरी इमानदारी से निभा कर अपने विभाग की उपलब्दियां जब जन्ता के सामने हम लोगों के द्वारा रखी जाएंगे। तो जो इस उमीद के साथ तंज कसने का प्रियास कर रहे हैं उनको अपने आप जवाब मिलेगा। और असमॉल और मेडियम इनलेस्टिस के बारे में देखा तो मन में बात खुश हुई कि यहाँ ठीक है विभाग है अच्छा है देखेंगे। यूरो रिपोर्ट यूजेटी जोश इसलिए क्योंकि अमीठी में कॉंग्रिस की वापसी और राइबरेली में राहूल गांधी ने सोनिया गांधी की प्रतिष्ठा बरकरार रखी। ऐसे में चुनाव परिणाम के बाद भाई वेहन का पहला राइबरेली का दौरा काफी चर्चा में है और चर्चा इस बात की भी उने लगी जब राहूल गांधी ने कहा प्रियंका अगर चुनाव लड़ती तो मोदी हार जाते। उत्तर प्रदेश में जब हाथ के हालाद बदले विछड़े कॉंग्रेसी जब साथ आए तो चुनाव परिणाम का जोश राहूल और प्रियंका के चेहरे पर चलखने लगा कि यहां से अवद से पूरी यूपी में और पूरे देश भर में ये संदेश आप लोगों ने भेजा कि हमें एक समर्पित एक सची एक साफ राजनीती चाहिए अपने देश में पूरा देश आपकी तरफ देख रहा है इस चुनाव में प्रियंका गांधी और राहूल कांधी ने जिस तरह से अमेठी में चुनावी चक्रविहू की रचना की राय बरिली में जिस तरह से दाउं खेला उसने अच्छे अच्छों को सोचने पर मजबूर कर दिया और दोनों भाई बहन की जोड़ी ने ना सिर्फ अमेठी में वापसी की बलकि सोनिया गांधी की पृतिश्था को वखुभी बरकरार रखा पहनत की दो-दो घंटे सोकर जो मेरी बहन ने राय बरिली में चुनाव में काम किया उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ प्रियंका का और आप सब का एक और एक और आइडिया है मेरे पास वो मैं आपको बाद में बताऊंगा उत्तर प्रदेश के बेहतर चुनावी परिणाम के लिए राहुल गांधी बार-बार प्रियंका गांधी को श्रे दे रहे हैं और राय बरिली की धरती से प्रियं मोदी पर सीधा हमला बोल रहे हैं राहुल कान्धी ने कहा अगर मेरी बेहन प्रियंका वारानसी से चुनाव लड़ती तो मोधी ठाई लाग वोटों से हार जाते और सिरफ अयोधिया में नहीं बाई और बेहनों सिरफ अयोधिया में नहीं वारानसी में जान बचा के निकले हैं प्रधान मंत्री और मैं आपको कहता हूँ और बेहन से कह रहा हूँ अगर ये लड़ जाती वारा नसी में अगर ये लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री दो-तीन लाक वोटों से वारा नसी का चुनाव हार जाती है चुनावी परिनाम के बार राहूल गांधी और प्रियंका गांधी का ये पहला राइबरेली दोरा था इस दोरान उन्होंने कार्यकरताओं से अहवान किया कि वो इसी तरह लड़ाई लड़ते रहें और देश की राजनीती के जो प्रमुक मुद्दे हैं उन्हें उठाते रहें लेकिर इस दोरे के बीच सबसे बड़ा सवाल यही है आखिर राहूल कांधी वाइनाड और राइबरेली में किसे चुनेंगे क्योंकि दोनों लोग सभा सीट पर उनको जबरदस्त जीत मिली है ऐसे में राइबरेली के आसार ज्यादा है क्योंकि राइबरेली 2004 से सोनिया गांधी की संसदिय सीट रही सोनिया के राज्य सभा जाने की वजह से सीट खाली हुई सोनिया गांधी के कहने पर राहुल ने रायबरेली को चुना राहुल कांधी रायबरेली सीट अपने पास बरकरार रखेंगे वाइनाड से प्रियंका या लोकल नेता को मौका संभाव वहीं दूसरी तरफ यूपी कॉंग्रेस की पॉलिटिकल अफेर्स कमेटी की बैठक में परस्ताओ पास किया गया है कि राहुल गांधी को रायबरेली सीट से ही अपनी सदस्यता बरकरार रखनी चाहिए यानि राहुल गांधी रायबरेली तो प्रियंका गांधी वाइराड में मोर्चा संभाल सकती है और अब एक नज़र डालते हैं क्राइम की दस बड़ी खबरों पर कुशांबी में आसोजी और बदमाशों के बीच मुटबेर कुई बदमाश के पैर में गोली लगी की बदमाश पर दर उच्छे कई अपराधिक मालें गाजियबाद में सर्राफा कारुबारी से लूट की वारदात बाइक सवार बदमाशों करें दो किलो चांदी सोना और कैश्य लूप कर अंजाम लिया वो अधयर की हद्ख्त्या खुलासं किया पत्नी लिकली फरार चल रहे थे ग्रेटर नोटर में अव्याद कब्जा के खिलाफ बुल्डोजर अक्शन अथारिटी ने 124 करोड की जमीन को कब्जा मुक्त कराया प्लेंद शहर पुलिस की फोजी एसो जी टीम से मुठेर पोलिस ने फजी एसो जीटीम के टीम सव्ब्यसर को गिरफतार किया डो तमचा और कार्पश कहा रांपुर्ली Я और गोतसकरों के बीच मुट्बेड हुई पुलिस की जवाबी कारवाई में गायल शातिर गोतसकर पहीं गिरफतार तमंचा कार्थूस और बाइक बरामित बाइदा में पती पतनी के बीच मामुली विवाद में मारपीट नाराज पती ने पतनी पर कुलहाडी से हमला किया मह के बीच में गिरफतार किया जेसीबी ज्याइवर पर कई लोगों को चलने का प्रयास करने का रोप पुलिस की चीन पर भी जेसीबी चलाने की कोशिश